Delhi के विज्ञान भवन में तीन केंद्रीय मंत्रियों और 40 किसान नेताओं के बीच लंबी बातचीत चल रही है। इस बीच दिल्ली के तीन बॉर्डर, सिंघू बॉर्डर, टिकरी बॉर्डर और गाजीपुर पर किसानों का भारी जमावड़ा लगातार बना हुआ है। सिंघू बॉर्डर और टिकरी बॉर्डर पर ट्रैफिक को भी रोक दिया गया है, जबकि यूपी गेट गाजीपुर बॉर्डर पर भी सैकड़ों की संख्या में किसान डटे हुए हैं और जिसका असर सीधे सीधे राजधानी दिल्ली की तरफ आने वाले ट्रैफिक पर पड़ रहा है। तीनों जगह की तस्वीरें हम आपको दिखा रहे हैं, लाइव भी लेकर चलते हैं आपको सीधे सिंघू बॉर्डर। हमारे साथ मौजूद हैं इस वक्त अरविंद ओझा और गाजीपुर बॉर्डर पर हमारे साथ इस वक्त मौजूद हैं ऐश्वर्या पालीवाल। पहले हालात दिखाइए ऐश्वर्या पालीवाल, आप गाजीपुर बॉर्डर के, वहां की स्थिति क्या है अभी?
देखिए, मैं आपको बता दूं रोहित, थोड़ी देर पहले तो काफी तनावपूर्ण स्थिति थी। दूसरी ओर काफी बड़ी तादाद के अंदर अब यहाँ पे किसान मौजूद हैं। ये जो बैरिकेड्स थे इनको हटाने की कोशिश करी गई थी पुलिस के द्वारा, लेकिन किसान इतनी भारी तादाद में यहाँ पे मौजूद हैं कि वो पुलिस के ऊपर हावी हो गए और उन्होंने फिर से ये बैरिकेडिंग यहाँ पे लगा दी। किसानों का कहना है कि अब इंतजार है तो बस वो मीटिंग खत्म होने का, एक बार मीटिंग खत्म हो जाएगी तब इनको मालूम पड़ेगा कि केंद्र सरकार किस तरीके से आगे बढ़ना चाह रही है। दूसरी ओर आप देखेंगे पुलिस भी उतनी ही ज्यादा तादाद के अंदर है, लेकिन फिर भी किसानों, किसान जो है उनका दबदबा यहाँ पे गाजीपुर बॉर्डर पे बना हुआ है। पुलिस भी ज्यादा यहाँ पे लोगों को लेके आई है क्योंकि उनको लगता है कि अगर कहीं मीटिंग के बाद ऐसी सिचुएशन बनी कि सरकार ने किसानों की मांगे नहीं मानी तो हो सकता है कि किसान थोड़े से आक्रोश में आ जाएं। यहाँ पे, अ, ये जो बॉर्डर है जहाँ पे जिस, जिस, अ, जहाँ पे, अ, यूपी से आने वाला ट्रैफिक है, इसको यहाँ पे बिल्कुल बंद कर दिया गया है। सुबह से ही गाजीपुर में यही स्थिति बनी हुई है। रोहित,
ठीक, सिंघू बॉर्डर पर अरविंद ओझा हमारे साथ हैं। अरविंद, हालात दिखाइए वहां के, क्या स्थिति है अभी?
जी देखिए रोहित, सीधे हालात दिखाते हैं और आपको बताते हैं कि विज्ञान भवन में जो आज सरकार किसानों के साथ मीटिंग कर रही है, दरअसल न्यू इसी सिंघू बॉर्डर से पड़ी राष्ट्रीय राजमार्ग है, जम्मू कश्मीर पंजाब जैसे बड़े राज्यों को जोड़ता है और ये सिंघू बॉर्डर पूरी तरह से जाम पड़ा हुआ है। रोहित, ये जो बैरिकेटिंग आप देख पा रहे हैं, ये बैरिकेटिंग पहले यहाँ नहीं थी। शुरुआत यहाँ से तकरीबन आधा किलोमीटर दूर पर ये बैरिकेटिंग थी, जिस पर किसान, जहां पर किसान बैठे हुए थे छह महीने के राशन के साथ। लेकिन धीरे-धीरे करके दूसरे अलग-अलग राज्यों से जो किसान है वो अचानक से यहाँ आते हैं और ये पूरा चौराहा जाम करते हैं। तो एक तरफ देखिए, ये अपने आप में बड़ी तस्वीर है। हिंदुस्तान की बात करें तो यहाँ पर दो जवानों को, एक तरफ किसान होता है, एक तरफ जवान होता है, दोनों को बहुत सम्मान दिया जाता है और दोनों ही यहाँ आमने सामने दिख रहे हैं। एक तरफ ये जवान है, बीच में बैरिकेटिंग है, दूसरी तरफ किसान है और तीसरा जो केंद्र बिंदु है वो इस वक्त बना हुआ है रोहित, विज्ञान भवन। और आ, सरकार जो है वो प्रेजेंटेशन दे रही है, लेकिन कई किसान नेताओं से मेरी बात हुई थी, बूटा सिंह थे, उनसे बात हुई थी मेरी, वो भी इस वक्त वहां पर शामिल है। उनका कहना है कि सरकार जब तक किसानों की बात नहीं मानती तब तक ये बॉर्डर नहीं खुलेगा। और ये बॉर्डर सबसे ज्यादा अहम है क्योंकि राष्ट्रीय राजमार्ग और कई बड़े राज्यों को ये जोड़ता है। और ये पूरा इलाका, जरा एक बार कहेंगे रविकांत कैमरा पर्सन वो तस्वीर दिखाएं कि ये पहले बॉर्डर का जो डोल टोल नाका था उससे अब बढ़ते बढ़ते जो जो विरोध प्रदर्शन है वो काफी ज्यादा बड़ा रूप आकार ले चुका है। जरा ये देखिए, ये ट्रैक्टर देख लिए, ये ट्रैक्टर सड़कों पर चलती थी, लेकिन अब इस तरह के बड़े-बड़े जो ट्रैक्टर हैं, ट्रालियां हैं, जो ट्रक है, वो यहाँ पर आ गए हैं और इनके बीच में टेंट लगाकर जो किसान है वो बैठे हुए, वो तस्वीरें आपको दिखाई दे रही होंगी रोहित। और इसी के बीच चल रहा है लंगर, जिसमें खाना, और यहीं से खाना विज्ञान भवन भी गया था रोहित।
जी
तो कुल मिलाकर यहाँ पर परिस्थिति ये है कि पूरा जो ये बॉर्डर है, जिस पर सरकार की और दिल्ली पुलिस के लिए जो सबसे बड़ी सरदर्दी है, पूरी तरह से जाम पड़ा हुआ है।
चलिए वापस आएंगे आपके पास।
परेशानी दिल्ली वालों।
देखिए सिंघू बॉर्डर और गाजीपुर दोनों जगह पर किसानों ने जाम लगा रखा है। जाम खुलेगा या नहीं खुलेगा यह विज्ञान भवन से तय होगा। हिमांशु और अशोक सिंघल वहां पर मौजूद हैं, उन दोनों के पास हम चलेंगे। लेकिन सिर्फ दिल्ली की सरहदों पर नहीं बल्कि देश के अलग अलग राज्यों में भी किसान आंदोलन के समर्थन में वहां के किसान अब प्रदर्शन कर रहे हैं। आपके सामने यूपी के बागपत, हरियाणा के पलवल, राजस्थान के सीकर, जम्मू कश्मीर के जम्मू, तमिलनाडु के त्रिची और झारखंड के जमशेदपुर की भी तस्वीरें हम आपको दिखा रहे हैं, जहां से लोग दिल्ली आए हैं और किसान अपनी अपनी जगह पर भी, अपने अपने शहरों में भी प्रदर्शन के लिए दिल्ली में प्रदर्शन पर बैठे किसानों का समर्थन करने के लिए उतरे हुए हैं। तो दिल्ली में किसान आंदोलन के आठवां दिन शुरू हो चुका है। ज्यादातर किसान पंजाब और हरियाणा से आए हैं, लेकिन हम आपको सुनाते हैं कि देश के और राज्यों के किसान मौजूदा किसान आंदोलन को लेकर क्या कहते हैं।
जो केंद्र सरकार ने अभी जो कानून लाई है, तीन कानून, उसके अंतर्गत खास करके जो एमएसपी का सवाल है, मिनिमम सपोर्ट प्राइस का, किसी उत्पाद का जो मिनिमम सपोर्ट प्राइस है उसका कहीं कोई गारंटी नहीं है। और किसान इसमें देखते हैं जो उनका भविष्य खतरे में है, उनका जो उत्पादित माल है उसका उचित मूल्य मिल पाएगा, यही कहीं भी ठोस रूप से नज़र नहीं आ रहा है।
एक निर्धारित एक रेट निर्धारित करे कि हाँ इस रेट में किसान का सामान लिया जाएगा। आलू है, गन्ना है, गेहूं है, धान है, जो भी फसल है, सरसों है, कुछ भी हो, सब्जी है, कोई भी सौदा हो तो उसको जो है अच्छी रेट में, उचित रेट में लिया जाए ताकि किसान भी भूखों ना मरे।
सरकार इन बिलों पे विचार करे और एमएसपी जो खरीद है उसको पाँच दस परसेंट बढ़ा के और उस बिल में भी ये निर्धारित तो करना चाहिए कि किसान का माल गवर्नमेंट सरकारी रेट से एक रुपया भी नीचे नहीं बिकने चाहिए, तब तो किसान की कोई बात करने से फायदा होता है, नहीं कोई फायदा नहीं है।
गुजरात में भी यही समस्या है। गुजरात में भारतीय जनता पार्टी की सरकार है, वहां पे किसानों को डराया जाता है, जेल में बंद किया जाता है। आज भी हमारे किसान आगे नहीं आना चाहते हैं, लेकिन उसको बंदी बना के रख पे रखे हुए हैं, घर पे पुलिस बिठाई रखी हुई है। इसीलिए जो ये काला बिल आए हैं तो ये तात्कालिक वे वापस लेना चाहिए।